Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं या फिर ब्लॉगर हैं या फिर आपकी कोई वेबसाइट है जिसे आप चलाते हैं तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि इन सब से आपकी जो अर्निंग होती है वो गूगल एडसेंस के थ्रू आपके बैंक अकाउंट में आती है। मतलब आपको इन सबसे अर्निंग करने के लिए आपको गूगल एडसेंस की ज़रूरत पड़ती है, उसी में आपकी ये सारी अर्निंग जाती है और फिर वहाँ से आप अपने बैंक में उसे ले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके गूगल एडसेंस का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। मैं आपको सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट करने के लिए हमें सिंपल एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे यूज़ करता हूँ, तो उसे ही ओपन कर लेता हूँ इस पर क्लिक करके। उसके बाद हमें यहाँ पे टाइप करना है ऊपर W W W dot Google dot com. Simple इस पर क्लिक करके हमें गो कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे सर्च बार के अंदर लिखना है गूगल एडसेंस, ठीक है, इसे सर्च करना है हमें। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे ऊपर ही आ जाएगा AdSense earn money from website monetization Google. तो यहाँ पे हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है और यहाँ से हमें ऊपर टॉप राइट कॉर्नर से इसे थ्री लाइंस जो आपको दिखाई दे रही हैं, आपको इनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। तो मैं इसे डेस्कटॉप साइट के अंदर कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो ये जैसा हमें डेस्कटॉप पे दिखाई देता है वैसा ही यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे अब यहाँ पे आप चाहें तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड कर सकते हैं या फिर आप ऊपर टॉप राइट कॉर्नर में आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और एक जीमेल आईडी से यहाँ पे लॉगिन करना है आपको। जो जीमेल आईडी से आप एडसेंस का अकाउंट बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको पहले अपनी जीमेल आईडी बना लेनी है, ठीक है। जीमेल आईडी बनाने के बाद आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है और उस जीमेल आईडी से आपको इसमें लॉगिन कर लेना है। तो मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद मैं एक जीमेल आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से जीमेल आईडी को सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपल इसमें आप साइन इन हो जाओगे। तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा जिसमें लिखा हुआ है a couple of things before you start.
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको your site बोलने को कह रहा है ये। तो यहाँ वेबसाइट के अगर आपके पास कोई वेबसाइट है, कोई यूट्यूब पेज है, तो आप वो, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे I don't have a site add कर सकते हैं। तो मैं अभी यही कर देता हूँ, आपको सिखा रहा हूँ मैं सिर्फ, ठीक है। मुझे इसमें बनाना नहीं है, मतलब मैं आपको सिखाने के लिए ही मैंने ये अकाउंट क्रिएट किया है, ठीक है। उसके बाद get more out of AdSense, यहाँ पे आप देख सकते हैं yes send me customize help and performance suggestion, मतलब ये आपको कोई हेल्प करना चाहे कस्टमाइज़ या आपको कोई सजेशन देना चाहे तो उसके लिए आप येस पे क्लिक कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है हमें। उसके बाद यहाँ पे आगे है your payment country और टेरिटोरी, मतलब आपकी कंट्री पूछ रहा है ये कौन सी है। तो यहाँ पे आपको सिंपल कंट्री के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरी कंट्री इंडिया है तो मैं इंडिया को यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा। नीचे स्क्रॉल डाउन करके आई वाले सेक्शन में जाके यहाँ पे इंडिया आ गया, तो मैं सिंपल इंडिया पे, ये आप देख सकते हैं इंडिया पे क्लिक करते ही यहाँ पे इनकी टर्म्स एंड कंडीशन आ गई, आवर टर्म्स एंड कंडीशन। तो यहाँ पे आप इनकी कंडीशंस को पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे I have read and accept the agreement, इसके ऊपर बॉक्स पे टिक कर देना है आपको। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्टार्ट यूजिंग एडसेंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। लेट्स गेट यू स्टार्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, tell us about you, enter information, दूसरे नंबर पे है see how ads looks on your site, ठीक है, और तीसरा है connect your site to AdSense. तो हम सबसे पहले जो पेमेंट्स वाला ऑप्शन आ रहा है इसको मैं आपको भरना सिखा देता हूँ। यहाँ पे हमें सिंपल एंटर इंफॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कस्टमर इंफॉर्मेशन का एक पूरा फॉर्म आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये आपको अपना गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाना है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है इसके अंदर। तो इसमें आपको सबसे पहले अकाउंट टाइप बोल रहा है। अकाउंट टाइप में यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं इंडिविजुअल या बिजनेस। तो यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप यूट्यूबर हैं, कोई वेबसाइट ब्लॉगर हैं, तो आप इंडिविजुअल ही रखें, ठीक है। इसे हमेशा इंडिविजुअल ही रखना। अगर आपका कोई बिजनेस है तब आप बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नाम डाल सकते हैं, आपका जो भी नाम है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस आएगा, अब एड्रेस लाइन वन और लाइन टू में कंफ्यूज नहीं होना आपको। यहाँ पे आपको आपका हाफ एड्रेस डाल देना है, ठीक है। हाउस नंबर डाल सकते हैं, नियर बाय डाल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और सेकंड में आपको अदर हाफ डाल देना है, ठीक है, आप किस रीजन से हैं, ठीक है। मतलब आधा आधा एड्रेस आपको दोनों में करके डाल देना है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाउन और सिटी डालनी है अपनी, आप किस टाउन में रहते हैं, किस सिटी में रहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पोस्ट कोड डालना है, आपका जो पोस्टल कोड है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे डाल देना है आपको। उसके बाद आपको अपनी स्टेट डाल देनी है, आप किस स्टेट से हैं, जैसे मैं हरियाणा डाल देता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये सारी चीज़ें ऊपर की फिल करनी है। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसे डाल दें, ठीक है, क्योंकि पिन वगैरह आता है तो आपको आसानी रहेगी अगर फ़ोन नंबर होगा, ठीक है, तो वो आपको कॉल करके भी पिन पकड़ा सकता है, ठीक है, आपका एड्रेस पूछ सकता है। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें फ़िल करनी है, एक एक चीज़ को यहाँ पे फिल करना है आपको। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे ये सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल इस पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपकी हमेशा के लिए सेव हो जाएंगी, इसमें आपको बिल्कुल सही सही इन्फॉर्मेशन ही भरनी है। तो इस तरीके से आप जैसे इसे सबमिट करेंगे तो आपका जो गूगल का एडसेंस का जो अकाउंट है उसमें जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है वो फिक्स हो जाएगी, ठीक है। और उसमें आप बाद में भी एडिट कर सकते हैं, लेकिन अभी आपको इतना करना है। गूगल एडसेंस का जब अकाउंट क्रिएट करेंगे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है। मैं आपको अभी सबमिट करके नहीं दिखा रहा क्योंकि मेरे को अभी ये नहीं बनाना है, ठीक है। मैंने आपको सिखाया है, बस आपको इस तरीके से करना है। ये सारी चीज़ें फिल आपको करके आपका नाम, आपका एड्रेस, आपकी टाउन सिटी, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है और आपकी सारी चीज़ें इसमें ऐड हो जाएंगी। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट कर सकते हो और उसमें अपनी इन्फॉर्मेशंस को ऐड कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके अपने मोबाइल फ़ोन से ही आप अपने गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं। और अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.